हेलो दोस्तों, आपका अपना channel Mahatma Jyoti Rao Phule study centre में स्वागत है। आज क्लास टेंथ की मैथ में बताने जा रहे हैं चैप्टर तीन, जो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म है। तो इसमें आप लोग को समझाने जा रहे हैं चर के बारे में। चर जो है ए से लेकर के जेड तक जो है ये चर होता है। इसमें चर का बात आ रहा है दो चर, दो चर जैसे एक्स के साथ वाई आएगा, या आपको एम के साथ एन आएगा, या ए के साथ बी आएगा। तो दो चर, यही चर है, एक्स वाई, एक्स वाई का चर, एम एन का चर, ए बी का चर, ए बी का चर, या इसमें आपको यू भी का चर भी आ सकता है। तो ये सब क्या है, चर है। उसके बाद चर के बाद अचर समझने का प्रयास करेंगे। ये सब क्या है, चर। दो चर है इसमें भी, इसमें भी दो चर, इसमें भी दो चर, इसमें भी दो चर। उसके बाद देखिए अचर। अचर जो है आपको अंक हो जाएगा, जैसे दो, चार, माइनस छः, आठ, दस, यानी कुछ भी हो सकता है। ये सब क्या है, अचर है। इसमें दो चर, दो चर तो समझ गए, एक्स वाई का चर होगा, एम एन का चर होगा, ए बी का चर होगा, यू भी का चर होगा। और अचर तो समझ गए कि ये अंक है, यानी संख्या जो है ये क्या है, अचर है। तो दो चर समझ गए। उसके बाद रैखिक समीकरण युग्म आता है। तो इसमें जो रैखिक समीकरण है, सबसे पहले रैखिक बहुपद समझेंगे। रैखिक रैखिक बहुपद जो है समझेंगे, रैखिक बहुपद सबसे पहले, उसके बाद रैखिक समीकरण के बारे में। रैखिक बहुपद कहते किसको हैं, वैसा बहुपद जिसका चर की घात एक हो उसे रैखिक बहुपद कहते हैं। यदि रैखिक बहुपद के बराबर, रैखिक बहुपद के बराबर में अगर शून्य लगा दें तो वो क्या हो जाएगा, रैखिक समीकरण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रैखिक समीकरण। तो यहाँ चलिए देखते हैं, ये जो है A X plus B Y plus C, ये जो है क्या है अभी, ये रैखिक बहुपद है। इसका घात देखिए नहीं है कुछ, क्या है, घात एक है, इसका घात क्या है, एक है। यहाँ इसके बराबर अगर जीरो लगा देते हैं, ये क्या हो गया, रैखिक समीकरण आ गया। ये जो है ए बी सी, यहाँ ए बी सी जो है क्या होगा, कोई वास्तविक संख्या होना चाहिए। यहाँ लिख देते हैं ए बी और सी कोई वास्तविक संख्या होना चाहिए।
ए बी सी इसमें जो है क्या होना चाहिए, कोई वास्तविक संख्या होना चाहिए। और इसमें जो ए बी जो है, ए बी क्या होना चाहिए, ए और बी, ए और बी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, यानी कि not equal to zero, A और बी जीरो नहीं होना चाहिए। उसके बाद देखिए इसमें देखते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण में इसका समीकरण का व्यापक रूप क्या होता है। यहाँ इसमें देखेंगे अब दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप, तो व्यापक रूप जो है वो लिखेंगे यहाँ। चलिए यहाँ लिखते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप। चलिए इसमें देखेंगे दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप, तो यहाँ लिखते हैं A one x plus B one Y plus C one बराबर जीरो, इसको समीकरण एक मान लेते हैं। उसके बाद A two x plus B two Y plus C two बराबर जीरो, इसको समीकरण दो मान लेते हैं। ये क्या है, युग्म आ गया, यानी कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का युग्म भी हो गया, ये भी एक समीकरण, ये भी एक समीकरण, इसमें भी दो चर है, इसमें भी दो चर है, ये समीकरण का युग्म आ गया, इसी को व्यापक रूप भी कहते हैं। उसके बाद इसको जो है दो विधि से हल किया जाता है, एक ग्राफीय विधि और दूसरा है बीजगणितीय विधि। चलिए दोनों को लिखते हैं। इस समीकरण को जो है दो विधि से हल किया जाता है। पहला है, पहला है ग्राफीय विधि, ग्राफीय विधि। दूसरा जो है, दूसरा है आपको बीजगणितीय विधि, बीजगणितीय विधि, बीजगणितीय विधि। इसमें ग्राफीय विधि पहला हुआ, दूसरा जो है बीजगणितीय विधि। बीजगणितीय विधि में तीन विधि से हल किया जाता है। इसमें जो है पहला विधि आपको हो गया विलोपन विधि, विलोपन विधि। दूसरा है इसमें प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन विधि। इसी में जो है तीसरा है, तीसरा जो विधि है वो है वज्र गुणन विधि, वज्र गुणन, वज्र गुणन विधि।
तो ये तीसरा जो है वज्रगुणन विधि। तो इस वीडियो में हम लेकर के आए थे इंट्रो पार्ट। तो इंट्रो में हम आप लोग को बता चुके हैं ये जो है दो चर वाले रैखिक समीकरण का युग्म में दो चर क्या है, चर क्या है, अचर क्या है, और इसको जो है दो विधि से सॉल्व किया जाता है। एक है ग्राफीय विधि, दूसरा है बीजगणितीय विधि। तो दोनों विधि हम बताएंगे अगले चैप्टर में, यानी अगले प्रश्नावली में आप लोग को दोनों जो है आगे बताएंगे आप लोग को। प्रश्नावली तीन दशमलव एक, उसके बाद तीन दशमलव दो, तो आगे सॉल्व करेंगे, लेकर के आ रहे हैं नेक्स्ट वीडियो। तो आप लोग अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।